दिल्ली एंसियार हर्याना को अब आने वाली सर्दियों में परदूशन से काफी हद तक मुक्ती मिल जाएगी। देश को हर साल कई लाग करोड की विदेशी मुद्रा की बचत होगी। देश को बहुत सारे मेडल दिलाएं। हर्याना से मुखाती पीम ने अपने संबोधन में कहा कि परदेश के किसानों ने खेतों में जहां अपनी उर्जा दिखाई। इसी के साथ हाली में कोमन वेल्थ गेम्स में यहां के खिलाडियों ने मेडल लाने में अपनी उर्जा दिखाई। पीम ने विप्रक्ष पर निशाना साते हुए कहा कि काले कपड़े पहने वालों की मनशा देश के लोग अब जान चुके हैं। सरकार के खिलाब जूट पर जूट बोलने के बाद भी जनता जनार्दन ऐसे लोगों पर भरोसा करने को तैयार नहीं है। ऐसी हतासा में ये लोग भी अब काले जादू की तरब मुड़ते नजर आ रहे हैं। पेट्रोली में प्रकृति गैस मंत्री हरदीप पूरी ने कहा। देखिए पराली की जहां तक चर्चा है अभी क्या रही है किसान जो स्टेट्स हैं जहां पर पराली की समस्या है पंजाब अरियाना बाकी सबको कोई रास्ता निकालना था। तो ये बहुत रिसर्च करने के बाहर हमने रहे हैं ये सेकंड जेनरेशन एथनोल प्लान दो हैं मतला दो देशों में हैं अमरीका में और ब्रजिल में। गोरतलब है कि पिछले 6-7 साल में एथनोल के परियोग से देश ने करीब 40,000 करोड की विदेशी मुद्रा बचाई है। रिफाइनरी किसानों से 200 रुपे किवंटल के दाम से खेतों से ही पराली उठाएगी, खोदी कलेक्शन सेंटर बनाएगी, अगर प्रियोग सफल लहा तो हर्याना पंजाब और दिली के किसानों की हो जाएगी, बले बले। अमेरिका और ब्राजील के बाद पराली से एथनोल बनाने का देश का पहला प्लांट आज पानी पत्र रिफाइनरी में शुरू हुआ है, जिसका उद्गाटन परधान मंत्री ने किया है। दिवेंदर कतोरिया, टोटल लेउज, पानी पत्र रिफाइनरी